हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि HTML क्या होता है, कैसे ये काम करता है और कैसे कहीं ना कहीं इसे आप अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो HTML है वो एक कोडिंग लैंग्वेज है और कोडिंग लैंग्वेज सिंपल वर्ड्स की कोडिंग लैंग्वेज है। ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड या ज़्यादा मुश्किल वर्ड्स की कोडिंग की जाती है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल वर्ड्स की कोडिंग की जाती है इसके अंदर। अब मैं बात करूंगा कि जैसे आप अपनी डेली लाइफ में बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनको आप यूज़ करते हैं, जैसे मैं बात करूं फेसबुक की, गूगल की, ट्विटर की, इंस्टाग्राम की, या फिर और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो न्यूज़ वेबसाइट्स हैं। आप जिनको कहीं ना कहीं अगर आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो अपने आप वो आप उनको ओपन कर लेते हैं। इन सब में फ्रेंड्स मैं बताना चाहूँगा कि HTML का यूज़ हुआ है इनको बनाते टाइम पे। या फिर अगर मैं बात करूँ कि आप एक नई वेबसाइट्स बनवाना चाहते हैं अपने लिए, अपने किसी बिजनेस के लिए, या आपने अपने बनवाई है, तो उसमें भी HTML की प्रेजेंस होती है। इसका मतलब HTML उसके अंदर भी कहीं ना कहीं है। अगर मैं बात करूं जितनी भी वेबसाइट्स आज के टाइम में यूज़ की जाती हैं इंटरनेट पर, उसमें से वन थर्ड, वन थर्ड जो वेबसाइट्स हैं उनमें HTML का यूज़ हुआ है फ्रेंड्स। तो आप समझ सकते हैं कि HTML का जो दायरा है हमारी इंटरनेट की दुनिया में वो कितना ज़्यादा बड़ा हुआ और कितने लार्ज स्केल पर इसे यूज किया जाता है वेबसाइट्स को क्रिएट करने में। तो फ्रेंड्स, अब मैं बताना चाहूँगा आपको कि HTML होता क्या है, क्यों इसे यूज़ करते हैं website के अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात आती है HTML आखिर है क्या। तो फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं HTML की फुल फॉर्म की, तो HTML की फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये फ्रेंड्स इसकी फुल फॉर्म है। अब जैसे मान के चलो मुझे एक website क्रिएट करवानी है अपने किसी बिजनेस के लिए, तो फ्रेंड्स मुझे उसके लिए website क्रिएट करवाने के लिए किसी न किसी को हायर करना पड़ेगा या किसी के पास मैं जाऊंगा। तो फ्रेंड्स, जो website क्रिएट करते हैं उनको जो website का स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर का मतलब हो गया जैसे HTML में सबसे मेन जो चीज़ होती है वो होती है हेडिंग हो गया, पैराग्राफ हो गया, इमेजेस हो गए। तो आपकी जो website है आपको ये डिसाइड करना होता है स्ट्रक्चर के टाइम पे कि आपको अपनी जो हेडिंग है वो क्या रखनी है और हेडिंग आपको रखनी कहाँ है, उसको कितना बोल्ड करना है, कौन सी पोजीशन पे आपको हेडिंग रखनी है, आपकी सब हेडिंग्स कैसी होनी चाहिए, कलर क्या होना चाहिए उनका, आपके जो पेज का लेआउट होता है, आपकी website का जो लेआउट का मतलब हो गया वो कैसी दिखेगी बनने के बाद, वो सब HTML पे डिपेंड करता है फ्रेंड्स। अगर आपकी website का HTML अच्छा है तो आपकी जो website बहुत ज़्यादा अच्छी दिखने वाली है। अगर आपकी वेब-, website का HTML सही से यूज़ नहीं किया है तो आपकी website में कहीं ना कहीं वो कमियां दिखेंगी फ्रेंड्स। तो मैं बता रहा था कि जब आप किसी website को क्रिएट करते हैं तो उसका स्ट्रक्चर सबसे पहले डिज़ाइन किया जाता है और उसको आपको बताया जाता है कि आपकी जो website है आफ्टर क्रिएशन मतलब बनने के बाद ऐसी होगी।
तो जब वेबसाइट्स को क्रिएट करते हैं तो उसी टाइम पे HTML का यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। HTML का यूज़ करना इसलिए नेसेसरी है क्योंकि फ्रेंड्स सबसे जो मेन बात होती है वो स्ट्रक्चर ही होती है। एक स्ट्रक्चर के ज़रिए आप उस website को अच्छे से समझ पाते हैं। अगर कहीं पर भी आप कुछ भी उठा के रख देंगे, हेडिंग की जगह आपने पैराग्राफ रख दिया या फिर आपने इमेज की जगह आपने कुछ और लगा दी, वीडियो लगा दी, तो वो एक अच्छी website नहीं मानी जाती फ्रेंड्स आज के टाइम में। तो ये होता है फ्रेंड्स एक HTML। HTML basically एक कोडिंग लैंग्वेज है जिसमें सिंपल कोड्स का यूज़ किया जाता है आपकी website बनाने के टाइम पर। तो फ्रेंड्स ये था कि HTML क्या होता है फ्रेंड्स। अब मैं फ्रेंड्स बताना चाहूँगा कि जो HTML है उसके अंदर क्या-क्या इंक्लूड होता है, क्या-क्या आप उस, आपको उसमें देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स जैसे आपको कोई अपनी एक website बनानी है तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको वर्ड का यूज़ करना पड़ेगा, जो एम एस वर्ड होता है आपके पीसी के अंदर, या फिर आप कह सकते हैं जो वर्ड प्रेस एक एप्लीकेशन है, आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने software पीसी सिस्टम पर। तो फ्रेंड्स जब आप उसका यूज़ करते हैं तो फ्रेंड्स उसमें मेन जो चीज़ें होती है, एक हमारी जो website हम क्रिएट करते हैं उसमें मेन हेडिंग आती है। जैसे हमारे हेडिंग में टैग्स यूज़ होते हैं, हम टैग्स को ओपन करते हैं। हेडिंग के लिए हम एच डिनोट करते हैं। अगर हमको हेडिंग लिखनी है तो एच डिनोट करने के बाद, टैग्स यूज़ करने के बाद हमको अपनी हेडिंग का नेम देना होता है और उसको नेम देने के बाद टैग्स क्लोज करने होते हैं। तो फ्रेंड्स उसी तरह आप कोई भी हेडिंग के बाद अगर एक पैराग्राफ लिखना चाहते हैं तो आपको उसमें टैग के साथ पी डिनोट करना पड़ता है, जो कि पैराग्राफ को डिनोट करता है। तो फ्रेंड्स ये कुछ ऐसे टैग्स होते हैं जो कि जनरली बेसिकली यूज़ किए जाते हैं HTML को। HTML को यूज़ करते टाइम पे आप जो इमेज सोर्स यूज़ करते हैं कहीं से भी, तो वो भी HTML के अंदर आता है फ्रेंड्स। इसके अंदर आपको कॉलम्स बनाने सिखाए जाते हैं। अगर आप एक HTML का कोर्स करते हैं तो आपको इसमें कॉलम्स हो गया, आपको सर्च बार कैसे लाना है, आपको ऑल टाइप्स ऑफ फॉर्म्स कैसे क्रिएट करने हैं, ये सब इसके अंदर आपको सिखाया जाता है फ्रेंड्स। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं HTML की, तो सबसे जो मेन काम है फ्रेंड्स HTML का, वो आता है हमारा creating at the time of creating a website. जब हम किसी website को बनाते हैं तो वहाँ पर हमको HTML use करना होता है। फ्रेंड्स हमको नाइन, टेंथ या ट्वेल्थ तक में जहाँ तक जिसने कंप्यूटर पढ़ी है उसमें हमको बेसिक सिखाया जाता है HTML का, जिसमें हम जान पाते हैं कि हम अपना एक पेज, पेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं या एक website कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था बेसिक कि HTML होता क्या है। और मैं बात करूं जो हमारे अपडेटेड वर्जन है HTML का, वो है HTML 5, जो कि फ्रेंड्स आ चुका है और उसमें बहुत सारी एडवांसमेंट होकर आई हैं, जो कि वेबसाइट्स क्रिएटर के लिए एक अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स जो भी मैंने आपको बताया, आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे सपोर्ट करें फ्रेंड्स। और आपके लिए मैं ऐसी ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ जिनमें आपको मैं टेक अपडेट्स देता रहता हूँ, ट्यूटोरियल्स देता रहता हूँ, चीज़ों को अच्छे से एक्सप्लेन करके सिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं आपका आंसर ज़रूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, धन्यवाद।